क्या आप जानते हैं कि लोग टेलीफोन देखना, व्हाट्सएप देखना, रील्स देखना, इंस्टाग्राम पर इतना क्यों पसंद करते हैं, और ये जानने के बावजूद कि इसमें समय जा रहा है जो सबसे बड़ी कीमती चीज़ जो हमें मिला है, क्योंकि आप कोई भी चीज़ वापस ला सकते हो पर समय नहीं ला सकते। क्यों? उसका कारण क्या है? उस जब हम उसको देखते हैं उससे हैप्पी हार्मोन, सेरोटोनिन वगैरह ये सब रिलीज़ होते हैं तो है ही, पर इसमें एक और भी कारण है जो सबसे गहरा कारण है, वो है कि खुद को भूल जाना। जब मोबाइल होता है ना तो आप नहीं होते हो, आप उस चीज़ में इतने इन्वॉल्व हो जाते हो कि आपको अपना पता नहीं रहता है। और यही हम चाहते हैं, यही हम चाहते हैं। इसी वजह से जो लोग ध्यान में जाते हैं, मेडिटेशन में जाते हैं, तो उनको भी ध्यान की आदत लगती है और वो भी ध्यान से उठकर नहीं आना चाहते क्योंकि वहाँ वो नहीं होते हैं। या फिर हम किसी ऐसे गेम में हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं बाय चांस या फुटबॉल खेल रहे हैं और इतने उसमें इन्वॉल्व हो गए कि खुद का ध्यान ही नहीं है, या डांस कर रहे हैं खुद का ध्यान ही नहीं है। ये वो स्टेट है जिसमें शरीर रहना चाहता है, इसमें मन रहना चाहता है। और टेलीफोन है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ये उसका बहुत ईजी और जल्दी से होने वाला उपाय है जो कि वास्तव में हानिकारक है। तो आपको क्या करना है, खोना ज़रूर है क्योंकि ये कहीं ना कहीं प्रकृति है अच्छी चीज़ों में, कोई ऐसा काम हो, कोई ऐसी अच्छी हॉबी हो जिसमें आप अपने को भूल जाएं, मेडिटेशन है, ध्यान है, उसकी तरफ बढ़े, वो इसका एंटीडोट भी है, वो उसका इलाज भी है। अगर आप उस टेलीफोन पर ध्यान देना नहीं चाहते, आप चाहते हैं तो ज़बरदस्ती शायद मुश्किल होगा, पर अगर ऐसे का काम में इन्वॉल्व होते हैं जहां आप अपने आप को भूल जाते हैं तो फिर वो हो पाएगा। <clears throat> सिंह राशि के लिए अप्रैल का राशिफल कैसा रहेगा इसके बारे में बात करेंगे। करियर कैसा रहेगा, काम धंधा कैसा रहेगा, धन के बारे में कैसा है, प्रेम शादी विवाह के मामले में कैसा है, स्वास्थ्य के मामले में कैसा है, और जीवन के जितने भी क्षेत्र हैं, बिजनेस है, करियर है, सब कुछ, एजुकेशन है, सबके बारे में बात करेंगे। पर सबसे पहले देखेंगे कि कौन सा ग्रह कहाँ बैठा है और jyotish की दृष्टि से या कर्मों की दृष्टि से हम क्या करें, इस पर भी विचार करेंगे। तो देखिए, तृतीय भाव में केतु है। वैसे ये महीना काफ़ी सारे शुभ और अच्छे परिवर्तन लेकर आया है। और सप्तम भाव में शनि बैठे हुए हैं। बहुत बड़ा परिवर्तन आप कहोगे, कहीं आप कम से कम 12 सालों में एक बार आ रहा है और वैसे बहुत बड़ा परिवर्तन है। क्या है? गुरु महाराज मेष राशि में जाएंगे, नवम भाव में, जिसके वो कारक भी होते हैं, भाग्य के भाव के कारक हैं, और उसी में जाएंगे, पर 21 तारीख की शाम को जाएंगे। ये बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। सूर्य जो है उच्च के हो रहे हैं, ये साल में एक बार होता है, उच्च के हो रहे हैं नवम में जाकर, ये 14 तारीख को होंगे। इसके साथ साथ राहु और बुध का संयोग रहेगा नाइन्थ भाव में, पिता के भाव में, भाग्य के भाव में। इसमें से बुध जो है वक्री हो जाएंगे 21 तारीख को। शुक्र की अगर बात करें तो शुक्र महीने की शुरुआत में 6 तारीख तक आपके नवम भाव में मेष राशि में, और उसके बाद दसम भाव में अपनी राशि में मालव्य नाम का राजयोग बना के बैठेंगे। वैसे दसम में अगर आप सिंह राशि के लिए पढ़ोगे तो शुक्र का गोचर बहुत बेस्ट नहीं कहा गया है, लग्न वाले भी देख सकते हैं, मेनली राशि के लिए, पर ये एक्सेप्शन है, मतलब वो ओवरऑल कहा गया है। पर जब हम एक राशि को देख रहे हैं तो फिर ये देखते हैं कि भाई ग्रह अपनी राशि में बैठा है तो नहीं है, कोई योग तो नहीं बना रहा, तो ये सब चीज़ें भी देखनी पड़ती। तो इन सब के मद्देनजर नज़र ये खूबसूरत योग है, मालव्य नाम का महापुरुष योग बना के शुक्र बैठे हुए हैं। ऐसा भी साल में एक बार ही होता है। इसके बाद मंगल की स्थिति अगर आप देखो तो मंगल एकादश भाव में है, जो भी शुभ है। एकादश भाव में हर ग्रह का गोचर शुभ होता है और चंद्रमा महीने की शुरुआत में बारह में भाव में दिखाई देंगे, पर चूंकि वो बहुत तेजी से चलते हैं तो जानेंगे उसके बारे में कब वो छः आठ बारह में होंगे, कब वो शनि के साथ होंगे, कब वो केतु के साथ होंगे, कब वो गुरु आदि के साथ बैठकर अच्छा रिजल्ट देंगे, इसके बारे में भी हम जानेंगे। तो आ जाते हैं अब कि भाई क्या परिवर्तन रिजल्ट के मामले में आएगा। देखिए करियर की अगर हम बात कर लें <clears throat> तो पूरा महीना अच्छा ही है, बहुत बढ़िया है, और खास करके छह तारीख के बाद बहुत अच्छा है। कारण क्या है? करियर के भाव का स्वामी करण में ही बैठा है और सिर्फ आपकी राशि के लिए ही बैठा है। बारह राशियों में से करियर का स्वामी करियर में ही बैठा है, तो बहुत बड़ी बात हो रही है। इसके साथ साथ ये मालव्य नाम का महापुरुष योग बना के बैठा है शुक्र जो है। तो अगर ऐसे में आपकी शुक्र की दशा महादशा हुई, कुंडली में शुक्र की स्थिति अच्छी हुई, तो आपको नेम फेम मिलने से कोई नहीं रोक सकता। पर ये होना कहाँ चाहिए? जन्म पत्री में आपकी दशा महादशा हो, शुक्र की स्थिति अच्छी हो, और खास करके अगर आप मीडिया इंडस्ट्री में हैं, फ्लावर के काम में है, परफ्यूम के काम में हैं, आप ऑटोमोबाइल डिजाइनिंग में है, कंप्यूटर डिजाइनिंग में, किसी तरह की क्रिएटिविटी के काम में है, किसी भी तरह के फाइनेंस मनी से जुड़े हुए काम में है, क्योंकि शुक्र जो है वो लिक्विड मनी भी है, ज्वेलरी के काम में है, फ्लावर्स के काम में है, तो आपको और भी ज़्यादा फायदा यहाँ पर शुक्र दे सकते हैं। थोड़ा सा स्त्रियों का सम्मान करें, साफ सफाई का ख्याल रखें, अच्छी खुशबू का इस्तेमाल करें, माँ लक्ष्मी की पूजा करें, शुक्रवार के दिन गाय की सेवा करें, स्त्रियों के प्रति अच्छी भावनाएं रखें, तो आप इस जो रिजल्ट आ रहा है ना उसको और बढ़ा सकते हैं। इसके साथ साथ जो बहुत बड़ा परिवर्तन गुरु का आएगा वो 21 के बाद आएगा, पर उससे पहले जैसे शुक्र की बात करी हमने तो ये 6 तारीख से शुरू होगा, पर 6 तारीख से पहले भी शुक्र का जो है अच्छा है आपका, वो नवम भाव में है, ये स्थिति भी अच्छी है। और इस स्थिति में आप कह सकते थोड़ा बहुत ट्रेवल रह सकता है 6 तारीख तक, पर यहाँ थोड़ा मर्यादा और एथिक्स का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि राहु सूर्य साथ में रहेंगे ना, इस वजह से। पर फिर भी ओवरऑल आप कहोगे कि हाँ करियर के मामले में बहुत अच्छा है। बिजनेस के मामले में क्या कहें, बिजनेस भी अच्छा रहेगा। बिजनेस का स्वामी सप्तम भाव जो है बिजनेस को दिखाता है कहीं ना कहीं, शुक्र जो है वो उसके कहीं ना कहीं कारक होते हैं, शुक्र बुध। तो ऐसे में जो भाव का स्वामी है बिजनेस वाले का, वो तो अपने भाव में बैठा ही है, कारक भी अच्छा कर रहे हैं, तो व्यापार के लिए भी बहुत अच्छा है। पर शनि है, थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन करा सकते हैं, काम बढ़ेगा तो जरूर, पर रेस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ेगी, स्पाउस के साथ कुछ मतभेद रह सकते हैं, पार्टनर्स के साथ मतभेद तो रह सकते हैं बिजनेस में, पर बिजनेस बढ़ेगा आगे। पर अगर शनि आपकी कुंडली में अच्छे नहीं हुए, नीच के हुए और अच्छी कह सकते हैं कि उन पर दृष्टियां नहीं हुई, तो फिर आप कह सकते हो कि चीज़ों में डिले हो सकता है, देर हो सकता है, आलस से आप बढ़ सकते हो, एडिक्शन आदि से आपको बचना होगा। क्या करें? अपने से बड़ों का सम्मान करें, वृद्ध व्यक्तियों के लिए कुछ करें दिल से, मन से। जो लोग अपाहिज हैं, लाचार हैं, गरीब हैं, वास्तव में जिनको हेल्प की आवश्यकता है, उनकी दिल से, मन से सेवा करें। देखिए, सेवा मन से होनी चाहिए, ऐसा नहीं मैंने कह दिया आप कर रहे हो और फिर सोचोगे रिजल्ट आएगा, नहीं आएगा। आपने किसी व्यक्ति को देखा, आपके अंदर दया आई, आपने उसका हेल्प किया, ये सेवा है। आप ये नहीं सोचोगे रिजल्ट आएगा नहीं आएगा, बस आपको तो करना है ना। जैसे कुछ लोगों में जीवों के प्रति दया होती है, बच्चे लोग होते हैं, कुत्ता है, घर उठा लाते हैं उसको, कहते हैं भाई खाना दो, रोटी दो ऐसे। बड़े लोग भी ऐसे होते हैं और वो ये नहीं सोचते कितना दूध पिलाया कितना नहीं पिलाया, और खुश होते हैं भाई उसने खाया पिया वो खुश है, उसकी खुशी में आपकी खुशी, वही रियल सेवा होती है। वो मन से आने लगे आपके मन में बड़ों के प्रति, ट्रेडिशन के प्रति, गरीब लोगों के, गरीब मतलब जो कमजोर है, जिसको सहायता की आवश्यकता है, उसकी हेल्प। किसी को नॉलेज की आवश्यकता हो सकती है तो उसको ज्ञान, तो उसके प्रति कंपैशन हो उस चीज के लिए। अगर उस व्यक्ति में कोई दुर्गुण है तो वो एक अलग चीज है। अब आ जाते हैं शनि की और क्या हो सकता है। चौथे भाव पे दृष्टि आ रही है तो घर जमीन खरीदने का योग बन रहा है, घर जमीन से आपको लाभ भी रहेगा। क्यों? क्योंकि मंगल भी एकादश में आ रहे हैं। हाँ, माता के साथ कुछ थोड़ा बहुत मतभेद यहाँ पे रह सकता है, इस बात का हम ध्यान रखें। व्यापार के लिए अच्छा हो गया, जॉब के लिए अच्छा हो गया। पढ़ाई लिखाई के मामले में अगर कहें तो 21 तारीख के बाद बड़ा परिवर्तन आ रहा है। अगर आप हायर एजुकेशन के लिए ट्राई कर रहे हो, आप स्टूडेंट हो, किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और अब तक आपका मन नहीं लग रहा है, तो पॉसिबिलिटी है कि मन थोड़ा सा लगने लगे, आप पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा करो। प्रेम वगैरह में भी बड़ा बड़ा परिवर्तन आ सकता है गुरु की वजह से, जिसकी हम बात कर रहे थे, क्योंकि गुरु जो पंचम के स्वामी है वो छठे में चल रहे हैं और पर नवम में चले जाएंगे। मतलब छठे जो पंचम के स्वामी है अष्टम भाव में चल रहे हैं और अष्टम से जो अगला भाव है नवम, उसमें जाएंगे। नवम में गुरु का गोचर अति शुभ माना गया है। इसे यहां से गिनेंगे ना हम, 1 2 3 4 5, तो पंचम के स्वामी हुए 6 7 8, अष्टम में चल रहे हैं और नवम में चले जाएंगे और अपने मित्र की राशि में जाएंगे। और जिसकी राशि में जा रहे हैं वो भी एकादश लाभ के भाव में बैठा हुआ है। तो हर तरह से शुभ फल यहाँ गुरु देंगे 21 के बाद। पर 21 तारीख तक क्या थोड़ा मन लगाना पड़ेगा। वैसे भी बोलते हैं ना, मन से बड़ा बहरूपी ना कोई, पल पल रचता स्वांग निराले, मन के बहकावे में ना आमन, राह भुलाए भ्रम में डाले।
और धोखा तो खूबसूरत ही होता है, भ्रम तो खूबसूरत ही होता है, नहीं कोई खूबसूरत मतलब भ्रम में आएगा ही क्यों। एक्चुअली मन को पता नहीं है क्या सही है क्या नहीं है, वो ईजी चीज़ों के लिए जाता है और ईजी चीज़ें, आराम की चीज़ें, आसानी से होने वाली चीज़ें कभी भी आपको अपने लक्ष्य तक ले जा नहीं सकती। इवन जो चीज़ें कंफर्ट की है ना, जो भोग जिनको हम कहते हैं, वो आपको कमज़ोर करती हैं एक लिमिट के बाद। इसीलिए बोलते हैं ना, भोग रहा है व्यक्ति फल। एक तरफ तो भोग को मानते हैं ऐश भोग ये सब, दूसरी तरफ बोलते हैं कि भोग रहा है व्यक्ति, क्योंकि भोग जो है ना वो कभी ख़त्म ही नहीं होते। शुरू में तो आप थोड़ा एंजॉय करोगे, उसके बाद वो आपको कमज़ोर करना शुरू कर देते हैं, आप उनको आदत लग जाती है, आप उसके कंफर्ट जोन में पहुंच जाते हो। आपके पास कैपेबिलिटी होते हुए भी आप बहुत कुछ कर सकते थे, पर वो जो आदत पड़ती है ना कंफर्ट की, वो आपको बहुत कुछ करने से रोक देती है। कभी-कभी ये आदत सम्मान की भी है, मतलब आप बेइज्जती होना ही नहीं चाहते, और जब कुछ नया सीखोगे तो हो सकता है टीचर डांटे, आप कुछ नया करोगे तो हो सकता है उसमें कुछ गलती हो और कुछ नुकसान हो। आप इन सब चीज़ों से डरना शुरू कर देते हो, लाइफ को जीना बंद कर देते हो। लाइफ का मतलब क्या है, जो चलता रहे, और चलोगे तो ऊपर नीचे जाना पड़ेगा। तो इस चीज़ पे ध्यान रखना होगा। अब आ जाते हैं हम गुरु के गोचर की बात कर ली। यहाँ से हमने 21 तारीख से पहले थोड़ा की एजुकेशन पे ध्यान देना है, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देना है, गुरुओं का सम्मान करना है, मन थोड़ा भटक सकता है, पर यहाँ से इनहेरिटेंस आदि से आपको लाभ हो सकता है, वाणी से आपको कोई लाभ हो सकता है, स्पिरिचुअलिटी अध्यात्म के मामले में अच्छा है, और घर जमीन का जो मैंने बताया ना उसके मामले में यहाँ पर भी गुरु अच्छा कर रहे हैं। पर जब 21 को जाएंगे यहाँ पर, फिर तो बात ही क्या है, संतान सुख दे सकते हैं, पिता गुरुओं का आशीर्वाद रहेगा, भाग्यवश आप उस जगह होंगे जहां आपको होना चाहिए, जॉब आदि आपका लग सकता है, कहीं बाहर जाने के लिए सोच रहे थे वो पॉसिबिलिटी पूरी हो सकती है, कोई सपना आप चाह रहे थे खासकर एजुकेशन से रिलेटेड, धर्म से रिलेटेड, और कोई ऐसी सौभाग्यशाली बात जो आपके लिए भी लाभप्रद हो और दूसरों के भी लाभप्रद हो, उसके लिए आप लॉ आदि की पढ़ाई करना चाहते थे, आप फिलोसॉफी आदि या नॉलेज से संबंधित कोई काम करते हैं, आप किसी फाइनेंस से संबंधित काम में, आप ज्वेलरी से संबंधित काम में, आप किसी तरह के एडवाइजर हैं, टीचर हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा समय ये जो है गुरु लेके आ गए हैं। ये यहाँ से आपको कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्म को भी बढ़ाएंगे। आपके लाइफ में आपके छोटे भाई बहन और आपके आसपास लोगों का सहयोग भी थोड़ा बढ़ेगा। इसके साथ साथ आपका कम्युनिकेशन भी अच्छा होगा, साथ में संतान प्राप्ति के लिए, प्यार के लिए, मोहब्बत के लिए, इश्क के लिए, मतलब आपस में जो लोग सिंगल हैं उनके लिए, पढ़ाई लिखाई के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, सभी के लिए गुरु यहाँ पे बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आ रहे हैं। तो ये कब आ रहा है? इक्कीस तारीख के बाद आ रहा है। इसको और बढ़ाना हो तो गुरु मातृदेवो भवा, पितृदेवो भवा, गुरु देवो भवा और अतिथि देवो भवा। ये हमारे वेदों से लिया गया, उपनिषद से लिया गया है। तो ये सभी गुरु हैं। माता प्रथम गुरु है, पिता भी आपके गुरु हैं, आपके बड़े भाई बहन जिन्होंने आप कुछ सीख रहे हैं ना, वो सभी गुरु हैं। उनकी रेस्पेक्ट करें, उनको ध्यान दें। और अगर उनके अंदर कोई नेगेटिव है, कोई ऐसी चीज़ आपको लगता है ये बात तो ठीक नहीं है भाई, तो सिर्फ उसके नज़रिए, उस, उसी नज़र से आप उसको मत देखिए, क्योंकि आपके अंदर भी कई बुराई होंगी। जैसे कबीरदास जी ने कहा था ना, बुरा जो देखन में चला बुरा ना मिलिया कोई। वैसे बहुत महान रहे होंगे कबीरदास जी, उनको कोई बुरा मिला ही नहीं। अदरवाइज हमको बाहर बुरे ही बुरे मिलते हैं और जो मन देखा आप ना मोह से बुरा ना कोई। इसका कहने का अर्थ पता क्या है कि हम लोग अपने को देख ही नहीं पाते, बाहर ही देखते रहते हैं या फिर देखना नहीं चाहते, क्योंकि खुद को देखेंगे तो सुधारने की, सुधार की आवश्यकता तो होगी और उसमें हम पढ़ना नहीं चाहते। अब आगे बढ़ जाते हैं। गुरु का हो गया तो इसीलिए गुरु की, गुरु से जैसी थोड़ी बहुत बात की, गुरु, गुरु की बात आए और सिर्फ ग्रहों की बात करो, ज्ञान की बात ना करो तो कोई बात नहीं हुई। अब बढ़ जाते हैं शुक्र की तरफ, जो हमने बताया करियर वरियर, करियर के लिए तो बहुत बढ़िया, भोगों के हिसाब से भी बहुत बढ़िया, नेम फेम भी आपको दे सकता है। इसके साथ साथ आपके छोटे भाई के करियर में कोई परिवर्तन आ सकता है, इस चीज़ को भी दिखा रहा है ये, और आपके स्टेटस आदि को अच्छा रहेगा। शुक्र का ये आपका आ गया। शनि की हमने बात कर लेते हैं कि शनि व्यापार में अच्छा है वो तो ठीक है, डिले करा देगा चीज़ों को, वो भी ठीक है आपका। इसके साथ साथ माता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना है, मदर के साथ थोड़ा सा, और पिता के साथ भी, मदर और पाता मतलब पिता और माता के साथ थोड़ा रिश्तों को बना के रखें। इसके बाद आ, संतान के सुख की बात करें। देखिए संतान सुख के बाद जैसे मैंने कहा 21 के बाद बहुत अच्छा चांसेज है, उससे पहले थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। पढ़ाई लिखाई के मामले में भी 21 के बाद बढ़िया। मंगल की बात कर लें तो एकादश भाव में बैठ के मंगल आपका ना इनहेरिटेंस, जमीन आदि से आपको लाभ दिखा रहे हैं। इसके साथ साथ भाग्य की कोई, भाग्यवश आपको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है। कुछ तिथियां भी देख लेते हैं, तारीखें वगैरह कैसे, ये तो हमने बांट लिया, खैर 21 से पहले 21 के बाद 6 तारीख तक एक से ब्रॉड आ गया, पर कुछ ऐसी शुभ तिथि कौन कौन सी हैं देखिए 24, 25, 21, 22, 1, 9, 17, 18, 26, 27 काफी शुभ हैं, 10 भी ठीक है, अच्छी तारीखें हैं। इस दिन आप कुछ करोगे तो उसमें काफी सफलता का चांस है। खास करके 21 और 22 आपके करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से, फेम के पॉइंट ऑफ व्यू, कर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बढ़िया तारीखें हैं। क्या कुछ ऐसी तारीखें हैं जो थोड़ी सी उतनी ग्रेट नहीं है, थोड़ी सावधानी रखी जाए, उस दिन थोड़ा मन निराश रह सकता है, हो सकता है काम उस दिन करें तो ना बने, हाँ पॉसिबिलिटी है। 15 16 तारीख है, 2 3 9 तारीख है और 10 19 20 ये जो तारीखें हैं, इनमें से 10 तो ठीक ही है पर बाकी हैं। 15 16 में क्या कारण है इन तारीखों का, मैं ऐसा कह रहा हूं कि इस दिन या तो चंद्रमा शनि, शनि के साथ रहेंगे जो कि 15 16 में है, और उसके बाद में चंद्रमा पर शनि की दृष्टि रहेगी, तो चंद्रमा मन है, सॉफ्ट ग्रह है, और शनि थोड़े से टफ हैं, तो मन मतलब थोड़ा कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत माहौल ऐसा अच्छा ना हो आपके आसपास, थोड़ी शांति ना हो, मन में उद्विग्नता भी रह सकती है।
खर्चा वगैरह थोड़ा ज़्यादा रह सकता है, ये सब रहेगा। इसके साथ साथ छः, सात और आठ तारीख, खास करके छः, सात और आठ, बारह बजे तक आप कह सकते हो दिन के, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा बेस्ट नहीं है। कारण क्या है, केतु के साथ चंद्रमा रहेंगे और केतु चंद्र का कोई बहुत ज़्यादा बनती नहीं है। इस दिन आपका कम्युनिकेशन में कुछ ऐसी गलती हो सकती है, राइटिंग में कुछ ऐसी गलती हो सकती है, आप कुछ इस तरह का मैसेज कन्वे कर सकते हो कि थोड़ी दिक्कत आए। छोटे भाई बहनों के साथ कुछ मतभेद इस समय पे रह सकता है। बाकी चौदह तारीख तक गुरु और सूर्य का संयोग रहेगा नवम में आपके, मतलब अष्टम भाव में रहेगा, तो वो ठीक ठीक है स्पिरिचुअलिटी अध्यात्म के हिसाब से। पर उसके बाद जो 21 तारीख के बाद सूर्य जो है ना, सूर्य 14 तारीख के बाद यहाँ आएंगे, नाइन्थ भाव में आएंगे, पर गुरु यहाँ 21 को पहुंचेंगे। तो 21 के बाद ही सूर्य गुरु का संयोग जो नवम में आ रहा है, जिसमें कि सूर्य उच्च के हो रहे हैं, जो कि आपके लग्न के स्वामी हैं, तो 14 तारीख के बाद ही बहुत अच्छा समय है और 21 के पास तो खासा अच्छा समय है आपका। ऐसा समय कभी-कभी आता है लाइफ में। ऐसे में अगर आपकी कुंडली में कुछ अच्छे योग है तो बहुत चमत्कार हो सकता है। कोई ऐसा हो सकता है काम जिससे आप कहो कि हाँ भाई ये तो भाई भाग्य, इसमें मेरा भाग्य ने साथ दिया है, ईश्वर ने साथ दिया है। क्योंकि ये जो नवम भाव है इसको हम ईश्वर कृपा का भाव भी कहते हैं। कभी-कभी खुद को एहसास होता है ना कि यार मेरा जो टैलेंट है वो तो है ही है, पर ईश्वर की कृपा है। वैसे तो सब कुछ ईश्वर की ही कृपा है, हम देख नहीं पाते हैं। अब बढ़ जाते हैं त्योहारों की तरफ, और उससे पहले मैं आपसे आग्रह करूंगा कि कमेंट जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को जितना आप कर सकते हैं, लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, आप इस तरह के वीडियो और देखना चाहते हैं। और अब बढ़ जाते हैं त्योहारों की तरफ। त्योहारों के बारे में जानना और समय हो तो थोड़ा सा उसके बारे में पढ़ लेना, और भी समय हो तो फास्ट आदि रख लेना उस व्रत की, और उससे क्या सीखने को मिलता है ये सबसे ज़रूरी है, उसको जीने जीवन में उतारना, तो बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा और आप अपनी जड़ों से जुड़े रहोगे। छह तारीख की हनुमान जयंती है जो कि पूर्णिमा के दिन होती है। चौदह तारीख की बैसाखी है और अंबेडकर जयंती। अंबेडकर भारत के महान सपूतों में से एक है। इनका अपमान बहुत हुआ, पर इन्होंने दूसरों को सम्मान बहुत बढ़ाया, देश का सम्मान बहुत बढ़ाया। अपमान के बावजूद जिस तरह का बदला कहिए या कुछ भी कहिए, व्यक्तिगत नहीं लिया गया। शिक्षा के लिए प्रेरित किया लोगों को, ज्ञान के लिए प्रेरित किया इन्होंने दूसरों को। ठीक इसी तरह से गांधी जी भी हैं, उनका भी अपमान हुआ, पर उनका भी बदला लेने का तरीका ऐसा था कि जिससे कल्याण ही हुआ। चाणक्य को भी कहीं तक आप इसमें रख सकते हो कि उनका बदला जो लिया गया उससे बहुत लोगों का, पूरे देश का भला हुआ। तो ये कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि अगर आप व्यक्ति बुद्धिमान है, दूरदृष्टि उसके पास है, तो उसका अपमान भी, कहते हैं ना बदले में सब बुरा होता है, वो अपमान, उसका तो बदला भी ऐसा होता है जिससे लोगों का कल्याण हो। इसके बाद देखिए 22 तारीख की अक्षय तृतीया है, बहुत शुभ दिन है। इस दिन शुक्र अपनी राशि में रहेंगे, चंद्रमा उच्च के रहेंगे, सूर्य उच्च के रहेंगे।
इसके बाद और आपके दसम भाव में ये हो रहा है तो करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से महीना बहुत कुछ दे सकता है। इसके बाद एक तारीख की कमाधा एकादशी है, एक तारीख की चैत्र पूर्णिमा है, चूंकि हनुमान जयंती चैत्र पूर्णिमा को ही होती है। सोलह तारीख की वरुत्थानी एकादशी, एक तारीख की कामदा एकादशी। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय। तीन और सत्रह तारीख का सोम प्रदोष व्रत है और अठारह की आपकी शिवरात्रि है। सोमवार के दिन पड़ने वाला प्रदोष व्रत काफी शुभ माना जाता है। नौ तारीख की संकष्टी है, बीस तारीख की अमावस्या है बैसाख की, और चौदह तारीख की मेष संक्रांति है। ओम नमः शिवाय, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। अमावस्या है, संक्रांति है, ये स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म से जुड़े हुए हैं। इस दिन दान करना, स्वभाववश करुणावश किसी की मदद करना, अपने पितरों के नाम से कोई सेवा करना, गीता आदि का पाठ करना, मंत्र उच्चार आदि करना, किसी को हेल्प करना, ये बहुत शुभ माना गया है। अब मैं इस वीडियो को विराम दूंगा। मुझे आशा है कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला बटन आप दबा सकते हैं। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार।